हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है Teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारा bihar shikshak भर्ती 2023 के लिए जो महा रिवीजन सीरीज हमारी चला रहे हैं उसको एक कदम और आगे बढ़ाएंगे। आप लोग जानते हो फ्रेंड्स कि आप लोगों के, अ, bihar shikshak भर्ती दिसंबर 2023 या फिर जिसको फेज 2 या टीआरई 2.0 आप लोग बोल रहे हो, उसका शंखनाद हो चुका है, बिगुल बज चुका है, उसका, उसका इंटीमेशन आप लोगों को आ चुका है। बहुत जल्दी डिटेल्ड आप लोगों को पूरी की पूरी जानकारी अभी मिल जाएंगी Teaching pariksha के ऊपर में, सबसे पहले आप लोगों के लिए अवेलेबल करवा देंगे। तो अब आप लोगों ने पढ़ाई जो है फ्रेंड्स बिल्कुल अच्छे से कर लेनी है। जितना समय है अब आप लोगों का, उस समय का आप लोगों ने बहुत ही बढ़िया तरीके से इस्तेमाल करते हुए फ्रेंड्स आपने क्या करना है, अपने आप को, अ, जो है अपने आप को आप लोगों ने पूरा का पूरा जो है अभी, अ, तैयार कर लेना है अच्छे से, ठीक है। चलिए तो हम लोग यहाँ पर मैं, अ, जल्दी से हमारे जो है आगे बढ़ते हैं हम लोग हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ में। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग Teaching pariksha के कोर्सेज के साथ में जुड़ना चाहते हो फ्रेंड्स, तो आप लोग seven six one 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 zero one one zero one या nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर के ऊपर में कॉल करके, अ, जो है फ्रेंड्स जानकारी हासिल कर सकते हो आप सभी लोग। अ, इसके अलावा अगर मैं बात करूं आप लोगों से फ्रेंड्स आज के मोटिवेशनल कोट की, तो देखिए friends, the secret of success is to be ready when your opportunity comes. जब आपकी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आती है उस समय आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने रेडी रहना है। पता चले कि जब आपकी अपॉर्चुनिटी आई तब आप रेडी नहीं थे, सर अभी तो टाइम नहीं है, अभी तो यहां पर में हम लोग रेडी नहीं हुए हैं, अभी तो पढ़ाई नहीं हुई सर, अभी तो हमने शुरू नहीं किया, हम तो वेट कर रहे थे नोटिफिकेशन तब आएगा जब पढ़ेंगे करके। तो फ्रेंड्स जब अपॉर्चुनिटी आई है उस समय में रेडी रहना, यही जो है आपका क्या होता है, सक्सेस का सीक्रेट हो, होता है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलो पहले क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। आपको बताना है कि इंडियन ओपिनियन नाम का जो अखबार था उसके फाउंडर कौन थे। Indian Opinion, Indian Opinion, okay, Indian Opinion एक इंपॉर्टेंट अखबार है फ्रेंड्स आप लोगों का, इंडियन ओपिनियन। जल्दी बताइए इसके, इसको किसने स्टार्ट किया था। एक क्वेश्चन आप लोगों से बनता है फ्रेंड्स, इसी क्वेश्चन से रिलेटेड जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में कौन सा अखबार शुरू किया था। तो महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका के अंदर में, देखो ये एक क्वेश्चन और बन गया आप लोगों का, साउथ अफ्रीका के अंदर में स्टार्ट किया था उन्होंने 1903 के अंदर में, ठीक है। इंडियन ओपिनियन नाम का अखबार, ये आप लोगों ने याद रखना है। इंडियन ओपिनियन नाम का अखबार गांधी जी ने, महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका में स्टार्ट किया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है आप लोगों से। महात्मा गांधी ने इसको स्टार्ट किया था, याद रहेगा आप सभी लोगों को, डायरेक्ट क्वेश्चन है, ओके। तो चलिए यहां पर मैं देख लीजिए इंडियन ओपिनियन। गांधी जी के और कौन कौन से अखबार है, यंग इंडिया। गांधी जी अपने आप को यंग मानते थे, भाई अभी तो मैं जवान हूं, अभी तो मैं जवान हूं। गांधी जी ने अपने आप को हमेशा यंग माना है, तो यंग इंडिया, ठीक है। नवजीवन अगर आप लोगों से बात करें यहां पर मैं, तो ये भी गांधी जी ने ही निकाला था। इसके अलावा जो है गांधी जी ने एक हरिजन नाम से पत्रिका भी निकाली थी, हरिजन, ये भी आप लोगों ने याद रखना है। हरिजन नाम की पत्रिका गांधी जी के द्वारा निकाली गई थी। ये कुछ इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट्स है जो एग्जाम में आएंगे आप लोगों के, एक तो नंबर दिला सकते हैं, दूसरा आप लोगों को दूसरे क्वेश्चंस के ऑप्शंस को एलिमिनेट करने में भी मदद कर सकते हैं, ठीक है। चलिए now friends, Mahatma Gandhi, Indian Opinion, Young India, Harijan, ठीक है, नवजीवन, ये याद रखेंगे। सुधारक और नेशन नाम के जो अखबार है ये किसने निकाले थे? गोपाल कृष्ण गोखले ने। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नेशनल हेराल्ड, ये बहुत ही फेमस है फ्रेंड्स, आप लोगों से पूछा जा सकता है नेशनल हेराल्ड किसने निकाला था? नेशनल हेराल्ड। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड नाम की एक पत्रिका निकाली थी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड, ठीक है, फॉरवर्ड याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, निम्नलिखित में से किसने 1920 के इंडियन नेशनल कांग्रेस सत्र के जो विशेष सत्र था उसकी अध्यक्षता की थी? मैंने पिछले लेक्चर के अंदर में आप लोगों से पूछा था इंडियन नेशनल कांग्रेस का स्पेशल सेशन कहां पर में हुआ था, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा था, याद है आप लोगों को कहां हुआ था सेशन? ये क्वेश्चन था। इस बार मैंने आप लोगों से पूछा है, ठीक है, जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया था आप लोगों को उसके अंदर में कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के विशेष सत्र का अध्यक्षता किसने की थी, तो लाला लाजपत राय आंसर आप, आप लोगों का हो जाएगा। तो विशेष सत्र हुआ था आपका सितंबर में, कहा हुआ था? कलकत्ता में, कलकत्ता। तो जो एक्सप्लेनेशन देता हूं ना उसको भी आप लोग ध्यान से देखा करो ताकि आप लोग जो है बेहतर तरीके से इन सारे क्वेश्चंस को आंसर कर सके। स्पेशल सेशन कलकत्ता में लाला लाजपत राय जो है इसके अध्यक्ष थे, ये याद रखना है। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो था, असहयोग आंदोलन, उसके लिए ये विशेष सत्र बुलाया गया था। बाकी जो नॉर्मल सेशन था, रेगुलर सेशन, वो हुआ था नागपुर में, ठीक है, सी विजय राघवाचार्य उसके अध्यक्ष थे, ओके। तो ये याद रखना है आप लोगों ने कि जो स्पेशल सेशन था उसके अंदर में लाला लाजपत राय अध्यक्ष बने थे 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं friends. Veda Samaj was inspired by the ideas of, Veda Samaj जो है किसके विचारों से प्रेरित था? एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और आप लोगों के लिए आज एक गुड न्यूज भी है, लास्ट में मैं आप लोगों को दूंगा, ठीक है। तो ये जैसे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है आप लोगों का, तो वो कैसे आप लोग कर सकते हो, क्या आप लोगों के लिए Teaching pariksha एक और जो है पूरी की पूरा एक उपक्रम लेकर आया है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी लास्ट में आज सेशन के। तो Veda Samaj was inspired by ideas of, किसके आइडियाज से प्रेरित था? रामकृष्ण मिशन, प्रार्थना समाज, सनातन धर्म सभा, ब्राह्मो समाज। तो ब्राह्मो समाज जैसे पश्चिम बंगाल में था, ठीक है, या बंगाल के इलाके में था आप लोगों का, ठीक है, वैसे ही फ्रेंड्स इसी को आधार बनाकर मद्रास के अंदर में वेदा समाज की स्थापना की गई थी, मद्रास में वेद समाज की। तो वेद समाज किससे इंस्पायर्ड था? ब्राह्मो समाज से इंस्पायर्ड था, ये याद रखना है आप लोगों ने, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, ठीक है। तो वेद समाज की स्थापना कहां पर में हुई थी? मद्रास में, ब्राह्मो समाज से इंस्पायर्ड होकर इसको बनाया गया था आप लोगों का, ठीक है। चलिए, तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा फ्रेंड्स कि अठारह सौ चौसठ में ब्राह्मो समाज से इंस्पायर्ड होकर मद्रास में ब्राह्मो वेदा समाज की स्थापना की गई।
Now very interesting question, अभी 11 बजे मेरी क्लास थी, ठीक है, उसके अंदर में मैंने ये करवाया और मैंने कहा था आप लोगों से कि भाई याद रखना है, आप लोगों से मैं इसकी रिवीजन लूंगा, ठीक है, इसको रिवाइज रिवीजन लूंगा मैं आप लोगों से, आपसे सवाल पूछूंगा। बताओ जल्दी से, who has been awarded with Nobel Prize for Economic Science in 2023? आर्थिक विज्ञान के लिए नोबेल पुरस्कार किससे सम्मानित किया गया? और ट्रिक भी बताया था आप लोगों को, सभी लोग एकदम जोरदार तरीके से आंसर कर देंगे। अभी जस्ट आप लोगों को पढ़ाया है मैंने 11 बजे अभी जो क्लास हुई है आप लोगों की, और आपसे कहा भी था कि आप लोगों ने याद करना है इसको और आ, मैं आपकी रिवीजन करवाता रहूंगा। तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर मैं इकोनॉमिक्स के अंदर में दिया गया है आप लोगों का गोल्डिन को, ठीक है, गोल्डिन। भाई आपको पता है मैंने आपसे पूछा था कि आपके, आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी हो जाए तो आप लोग क्या खरीदोगे? बहुत सारा सोना खरीदेंगे सर, बहुत सारा गोल्ड खरीदेंगे। तो गोल्ड से गोल्डिन याद रख लेना आप लोग इकोनॉमिक के अंदर में। तो इकोनॉमिक्स का किसको दिया गया है और वो भी आपको पता है किसके लिए दिया गया है उनको, आर्थिक विज्ञान के लिए। यहाँ पर में जो क्लॉडिया गोल्डिन है इनको दिया गया है कि भाई इन महिलाओं का लेबर फोर्स में क्या कंट्रीब्यूशन है। भाई बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है महिलाओं का। अब महिलाओं की जब आर्थिक स्थिति सुधर जाएंगी, बहुत सारा पैसा आ जाएगा, तो बहुत सारा गोल्ड खरीदेंगी महिलाएं, बहुत सारा सोना खरीदेंगी। तो ऐसा आप लोग जो है यहाँ पर में इसको याद रख सकते हो। ओके, तो आर्थिक जो है यहाँ पर में अर्थव्यवस्था का या इकोनॉमिक्स का जो नोबेल पुरस्कार है ये क्लॉडिया गोल्डिन को दिया गया है, ये याद रखना था आप लोगों ने। याद रहेगा आप सभी लोगों को। अभी जल्दी से लाइक कर देंगे सेशन को अगर आप लोगों को ये चीज याद हो गई है तो। बाकी फ्रेंड्स मैंने एक और चीज आपको याद कराई थी, बाकी के जो ऑप्शन है वो भी याद कराए थे कि भाई जितने भी प्यारे प्यारे बच्चे होते हैं, ठीक है, जितने भी प्यारे प्यारे बच्चे होते हैं हमारे, ओके, प्यारे प्यारे बच्चे, उनको क्रॉस मिलेगा, ठीक है, क्योंकि उनको आना जाना कुछ है नहीं, क्योंकि वो हुल्लड़ मचाते रहते हैं हमेशा फिजिक्स के अंदर में। बिल्कुल वैसे ही जैसे इलेक्ट्रॉन इधर उधर घूमता रहता है, वैसे ही वो लोग भी इधर उधर घूमते रहते हैं हमारे प्यारे प्यारे बच्चे, उनको क्रॉस मिलेगा, जीरो मिलेगा, मतलब गलत मिलेगा उनको, क्योंकि आना जाना कुछ है नहीं, हुल्लड़ मचाते रहते हैं, हुल्लड़ मचाते रहते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन मचाता है इधर से उधर घूमता रहता है इलेक्ट्रॉन, आपका फिजिक्स के अंदर में इलेक्ट्रॉन घूमता रहता है। तो ये फिजिक्स के अंदर में पियरे एगोस्टिनी को मिला है, फेरेंक्स क्राउस को मिला है, क्रॉस से हमने याद रख लिया था, एनी एल हुइलियर को मिला है, हुल्लड़ मचाते रहते हैं। अभी याद किया है पूरा का पूरा, और मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेट करके बताया कि कैसे आप लोग एक्चुअल में क्वेश्चन जब आता है तो आप इसको आप लोग सॉल्व भी कर पाते हो, ठीक है। चलिए now friends आगे बढ़ते हैं। यह है क्लॉडिया मैडम, और मैडम ने भी देखो कुछ गोल्ड का पहना हुआ है डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए। दानिश सर बता देना करके, देखो मैंने गोल्ड ही है, दानिश सर ट्रिक ऐसे बता देना मैंने गोल्ड पहन लिया है करके, ठीक है। तो मैं बोला ठीक है भाई बता देंगे करके, टेंशन ना लो। Now friends, which Governor General of India abolished Sati system in 1829 by declaring it is an offense? ठीक है, इस भारतीय गवर्नर जनरल ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को अपराध घोषित करके समाप्त कर दिया था। तो सती प्रथा को समाप्त कर दिया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक, अच्छा लॉर्ड विलियम बेंटिक का नाम आया है, ठीक है, सती प्रथा से रिलेटेड, कि सती प्रथा को इन्होंने खत्म करवाया था। किसने उनको प्रोत्साहित किया था सती प्रथा को समाप्त करवाने के लिए? तो सती प्रथा को समाप्त करवाने के लिए उनको प्रोत्साहित किया था राजा राममोहन रॉय ने। राजा राममोहन रॉय, आपको एक बात बताऊं, लॉर्ड विलियम बेंटिक का एक कथन है। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कहा कि सती प्रथा को अगर समाप्त करने में मैं एक दिन और लेट करता हूं, एक दिन और लेट करता हूं, तो मुझे नहीं पता मैं भगवान को जाकर क्या जवाब दूंगा। इतना ज्यादा सहम गया था ये राजा राममोहन रॉय ने उसको समझाया जाकर, भाई मतलब राजा राममोहन रॉय किसी को भी डरा सकते थे जाकर, ठीक है। लॉर्ड विलियम बेंटिक को जाके पूरी अच्छे से समझाया, देखो बेंटिक भैया ऐसी ऐसी बात है, ठीक है, जला रहे देख लो तुम क्या करना है, तुम लोग देखो तुम्हारे हाथ में है, नहीं तो तुम्हारे भी पकौड़े तले जाएंगे अगर तुमने यहाँ पर मैं कदम नहीं उठाया तो। ऐसा कुछ तो भी बोला होगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक भी डर गया, बोले यार मैं कैसे करूँ, जल्दी से खत्म करो इसको। तो उसने कानून बनाया उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में और सती प्रथा को जो है खत्म कर दिया। ये, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स, राजा राममोहन रॉय क्या करते थे, उनकी ना निंजा टेक्निक थी एक, निंजा टेक्निक। पुराने धर्म ग्रंथ उठा के लाते थे और पुराने धर्म ग्रंथ में से अपने पसंद की लाइन चुनते थे। आ, ये वाली लाइन अपने पसंद की, इसको बताओ करके। तो पुराने धर्म ग्रंथों में से ही वो पुराने लाइंस को निकालकर जनता को बताते थे, ठीक है, ओके। जैसे कि मैं मान लो कि महाभारत में से एक, एक लाइन निकाल के ला लूँ यहाँ पर मैं कि जिस जिस बच्चे ने भी यहाँ पर मैं सेशन को लाइक नहीं किया है, ठीक है, आ, उसको जो है उसके ऊपर में भगवान जो है बहुत ज़्यादा क्रोधित होंगे, ठीक है, उसका मोबाइल की बैटरी जो है वो खराब हो जाएंगी और बहुत जल्दी जल्दी ड्रेन हो जाएंगी और उसी समय ड्रेन होंगी जब उसकी गर्लफ्रेंड का उसको मैसेज आने वाला होगा, ओके, तभी। तो भाई ये भी हो सकता है, मैं आपको बता दूं, आप लोग भी डर जाओगे। चलिए, तो सती प्रथा जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में हुई थी। एक चीज और बताना चाहूंगा आप लोगों को, लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के first governor general of India थे। Governor general of India, Bharat के पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। अठारह सौ अठारह सौ अट्ठाईस में ये बने थे, लेकिन उस समय में गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पद था इनका। फिर बाद में 1833 में गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन गए। तो A is the correct answer, ये है आप लोगों के Lord William Bentinck. Okay, now friends, the resolution for non cooperation movement was passed by INC at the session held at. ठीक है, आपको बताना है कि कौन सा सेशन था जिसमें असहयोग आंदोलन जो कि 1920 से 1922 तक चला उसको पारित किया गया। अब ध्यान से समझो मेरी बात को आप लोग, ठीक है, मेरी बात को ध्यान से समझना। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का प्रस्ताव, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट इसका प्रस्ताव, ठीक है, ये आप लोगों का रखा गया था, ठीक है, सितंबर सितंबर 1920 के अंदर में, जो कलकत्ता में स्पेशल अधिवेशन हुआ था कलकत्ता में। इसके अध्यक्ष कौन थे अभी बताया ना आप लोगों ने, लाला लाजपत राय थे। इसमें गांधी जी ने इस प्रस्ताव को रखा था, गांधी जी ने प्रस्ताव को रखा, लेकिन इसमें प्रस्ताव पास नहीं हो पाया था। फिर अपन मिले रेगुलर सेशन में, दिसंबर दिसंबर 1920 के अंदर में नागपुर में मिलते हैं, नागपुर के अंदर में, ठीक है, इसमें सेशन पास हो गया, इसके अंदर में ये प्रस्ताव पास हो गया। अब जो प्रस्ताव को, ठीक है, जिस प्रस्ताव को यहां पर मैं रोका था, चित्तरंजन दास वगैरह जो लोग थे उन लोगों ने यह प्रस्ताव पास नहीं होने दिया था। आपको पता है गांधी जी भी समझाने के मामले में बहुत बढ़िया थे, उन्होंने सबको समझा दिया। चित्तरंजन दास खुद आए रिश्ता लेकर, ठीक है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का, कि चलो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को मैं प्रस्तुत करता हूं करके। तो ना यहां पर मैं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को प्रस्तुत किया था गांधी जी ने, पास नहीं हो पाया। यहां पर मैं चित्तरंजन दास ने खुद इसको प्रस्तुत किया, जिन्होंने इसमें इसमें विरोध किया था सितंबर में। दो महीने में वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए, हालात बदल गए, चित्तरंजन दास भी बदल गए, ठीक है। तो चित्तरंजन दास ने खुद यहां पर मैं प्रस्ताव प्रस्तुत किया। इट्स जस्ट लाइक कि आपने अपने मम्मी से मिलाया लड़की को, लड़ मम्मी ने मना कर दिया इसको तो मैं अपनी बहू नहीं बनाऊंगी। दो महीने बाद मम्मी आते, इससे शादी नहीं किया तो मैं जहर खा लूंगी, ठीक है, इसी से करना पड़ेगा तेरे को, मेरे को नहीं पता, अभी मेरे को ये पसंद आ गई है करके। पहले मना कर दिया था मम्मी ने, अब मम्मी बोले इसी से करना है करके तेरे को। तो पहले चित्तरंजन दास ने मना किया था, बाद में खुद चित्तरंजन दास जो है नागपुर सेशन के अंदर में इसको प्रस्तावित किए थे। ये याद रखेंगे आप सभी लोग। ये क्वेश्चन आता है कि दिसंबर दो हज़ार उन्नीस सौ बीस में नागपुर अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव किसने प्रस्तावित किया था, तो चित्तरंजन दास ने। आगे आते हैं फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर में हमारे which of the following site associated with Rabindranath Tagore has been recently for inclusion in UNESCO's world heritage list. Current affair का क्वेश्चन, और मेरे प्यारे प्यारे बच्चों आप लोगों को बताओ कि ये क्वेश्चन अभी कराया कि नहीं करवाया मैंने आप लोगों को, ठीक है। यूनेस्को की पूरी 42 साइट्स याद करवाई आप लोगों को रात के एक बजे तक सेशन लेकर, ठीक है। मजा आया था उसके अंदर में। बच्चों आपको बोला है कि पांच बार रिवीजन करना है उसकी आप लोगों ने, पांच बार उस सेशन की, ढाई घंटे तक सेशन हुआ है, एक घंटा और डेढ़ घंटा हम लोगों ने पूरा किया रात के एक बजे तक। और उसी में बताया कि आप लोगों को रविंद्रनाथ टैगोर के घर को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल कर लिया गया है। तो शांति निकेतन है आप लोगों का ये, इसकी स्थापना 1901 में की थी, ठीक है। बीरभूम पश्चिम बंगाल के अंदर में आप लोगों को मिलेगा शांति निकेतन। तो आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको याद रखना है आप लोगों ने। आप लोगों को ऐसे ही मैं धीरे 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 रिवीजन करवा दूंगा। ओके, तो आ, दो बार इसने कहा है, दो बार सुषमा कुमारी बोल रही है कि सर दो बार हो चुकी है रिवीजन, चलो तीन बार और बचा है सुषमा जी, बिल्कुल अच्छे से ऐसे ही करते रहिए। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, तीस दूसरा वाला ये 41 नंबर का था, ठीक है, 41 नंबर का है ये, ठीक है, 41 नंबर का। 42 नंबर का भी ऐड हो चुका है, 42 नंबर का है आप लोगों का, ठीक है। होए साला, होए साला जो है, होए साला के जो टेम्पल्स है, होयसाला टेम्पल्स, ठीक है, उनको शामिल किया गया है 42 नंबर का। तो अभी 42, 42 हो गए आप लोगों के। जी हाँ बिल्कुल, आप कितने भी बार देख सकते हो कंचन कुमारी जी, मैंने आप लोगों से कहा है कि कम से कम पांच बार देखना है आप लोगों ने, कम से कम यूनेस्को वाले को पांच बार देखना है, ठीक है। और जिस जिस बच्चे का पांच बार हो जाएगा वो मुझे बताएगा कमेंट करके कि सिर्फ सर पांच बार देख चुका हूं करके पूरा, ये आप लोगों को मैंने टारगेट दिया हुआ है। तो ये याद रखेंगे आप लोग फ्रेंड, शांति निकेतन, इसको जो है आप लोग विश्व भारती यूनिवर्सिटी के नाम से भी जानते हो, अब आज इसको विश्व भारती यूनिवर्सिटी। और आपको पता है ये एकमात्र आप लोगों की ऐसी यूनिवर्सिटी है जिसके चांसलर प्रधानमंत्री होते हैं। बाकी सारी यूनिवर्सिटी जो भी केंद्रीय यूनिवर्सिटियां होती है, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, उसके चांसलर राष्ट्रपति होते हैं। बट विश्व भारती यूनिवर्सिटी एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जिसके चांसलर प्रधानमंत्री होते हैं। जो भी प्रधानमंत्री होगा वो चांसलर बन जाएगा इसका। एक हजार आप लोगों के पार हो चुके हैं फ्रेंड्स, लाइक का नंबर भी एक हजार के पार पहुंचाना है जल्दी जल्दी से, ठीक है।
जल्दी जल्दी से इसका आंसर करते जाएंगे आप सभी लोग। आंसर जो है which Mughal emperor executed ninth Sikh Guru Tegh Bahadur. तो नौवें नंबर के जो सिख गुरु से, ठीक है, गुरु तेग बहादुर जी, इनको किसने जो है यहाँ पर में फांसी दी थी, उनको जो है मौत की सजा दे दी थी। तो आंसर जो है फ्रेंड्स आप लोगों का हो जाएगा औरंगजेब। देखिए फ्रेंड्स, दो सिख गुरु है जिनको जो है मौत की सजा दी गई है मुगलों के द्वारा। एक है पांचवें नंबर के सिख गुरु और एक है नाइन्थ नंबर के सिख गुरु। पांचवें नंबर के जो सिख गुरु है गुरु अर्जन देव जी, गुरु अर्जन, ठीक है, देव जी, ठीक है, गुरु अर्जन, अर्जन देव जी जो है उनको दिया गया था जहांगीर के द्वारा, ठीक है, जहांगीर, जहांगीर के द्वारा इनको जो है मृत्युदंड दिया गया था। और नाइन्थ नंबर के थे, ठीक है, गुरु तेग बहादुर जी, ठीक है, गुरु तेग बहादुर, इनको दी गई थी औरंगजेब के द्वारा मौत की सजा। ओके, तो दो सिख गुरु है जिनको मुगलों के द्वारा एग्जीक्यूट किया गया है, ये याद रखना है आप लोगों ने, पांचवें नंबर के और नौवें नंबर के। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जहांगीर के द्वारा गुरु अर्जन देव जी को मृत्युदंड दिया गया था, वो कौन से नंबर के गुरु थे, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों से, ठीक है। तो उस केस के अंदर में आपको याद रखना पांचवें, और गुरु तेग बहादुर जो है उनको दी गई थी किसके द्वारा, औरंगजेब के द्वारा। कौन से नंबर के गुरु थे, नौवें नंबर के गुरु थे। दसवें नंबर के जो गुरु थे फ्रेंड्स, ठीक है, गुरु गोबिंद सिंह जी, उनका जन्म बिहार में हुआ था, पटना के अंदर में, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। गुरु गोबिंद सिंह जी का, वो दसवें नंबर के गुरु थे और इनके बेटे थे, गुरु तेग बहादुर के बेटे थे वो, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो, दसवें नंबर के गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी गुरु तेग बहादुर जी के बेटे थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, 1916 में कांग्रेस के लखनऊ सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? इसको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मार्क करो आप सभी लोग, very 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 important question. Who presided over the INC's Lucknow session in 1916? 1916 के अंदर में किसने किया था? जी हाँ, पटना साहिब इन्हीं के नाम के ऊपर में वो पड़ा हुआ है, वहां पर में एक जो है आपका बेसिकली एक गुरुद्वारा भी बना हुआ है वहां पर में जी। तो यहां पर में जो है फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा अंबिका चरण मजूमदार, ठीक है। अंबिका चरण मजूमदार जो है फ्रेंड्स, ये इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो लखनऊ में सेशन हुआ था 1916 का, उसके अध्यक्ष थे। ये सेशन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसके अंदर में ही इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग का ज्वाइंट सेशन हुआ था, ज्वाइंट सेशन, ज्वाइंट सेशन, ठीक है। तो ज्वाइंट सेशन हुआ था। इसके अलावा इस यहीं पर लखनऊ समझौता भी साइन हुआ था। लखनऊ समझौते का मतलब क्या होता है भाई, लखनऊ में जो समझौता हुआ वो लखनऊ समझौता, झुमरी तलैया में हुआ होता तो उसको झुमरी तलैया समझौता बोले होते, ठीक है। अंबिका चरण मजुमदार जो है फ्रेंड्स, इसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से अध्यक्ष थे, मुस्लिम लीग की तरफ से अध्यक्ष थे मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना उसके अध्यक्ष थे मुस्लिम लीग की तरफ से, ये भी आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। चलिए, इसके अलावा जो नरम दल और गरम दल था उनका पैचअप भी इसी के अंदर में हुआ था। नरम दल गरम दल जो 1907 में अलग हो गए थे वो वापस से मिल गए थे इसके अंदर में, ठीक है, एनी बेजेंट के प्रयासों के द्वारा। अंबिका चरण मजूमदार उसके अध्यक्ष थे 16 के, लेकिन प्रयास किसने किया यहाँ पर में, एनी बेजेंट ने किया था मिलाने का।
आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर में देखिए, यहाँ पर में देख सकते हो कि मॉडरेट और जो एक्सट्रीमिस्ट, नरम दल और गरम दल के जो लोग 1907 में सूरत अधिवेशन में विभाजित हो गए थे, इनका इनमें झगड़ा हो गया था, इसको भी हमने पूरा डिटेल में पढ़ा है सूरत अधिवेशन। तो इसको जो है फ्रेंड्स वापस से पैचअप इन लोगों का हुआ था 1916 के अधिवेशन के अंदर में ही। नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में, आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स पूरी इंपॉर्टेंट वाली जो लिस्ट है आप लोगों की यहाँ पर में दी गई है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो भी इंपॉर्टेंट वाले जो सेशंस थे आप लोगों के वो, जैसे फॉर एग्जांपल 1911 के अंदर में कलकत्ता अधिवेशन के अंदर में, ठीक है, राष्ट्रगान जो था हमारा बाद में जाकर बना जन गण मन, उसको पहली बार गाया गया था। अपने आप में क्वेश्चन बन सकता है। कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे के अंदर में रहमतुल्लाह एम सयानी उस समय में अध्यक्ष थे। वंदे मातरम सॉन्ग जो है पहली बार गाया गया था आपका, वंदे मातरम, ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। कई बार जो है फ्रेंड्स ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे, जॉर्ज यूल थे, ठीक है, अठारह सौ अट्ठासी के अंदर में इलाहाबाद अधिवेशन के अंदर में पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे ये जॉर्ज यूल। पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, ये क्वेश्चन आता है आप लोगों का 1887 के अंदर में, ठीक है, आप लोगों का मद्रास सेशन के अंदर में पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों से, और मैं आपको सारे के सारे क्वेश्चन कराऊंगा। और मैंने इसको पूरा का पूरा जो है आप लोगों को प्रोवाइड किया हुआ है ऑलरेडी। आप लोग कहोगे तो वापस से एक बार फिर से पूरा का पूरा प्रोवाइड कर दूंगा आप लोगों को। danish shaikh जो टेलीग्राम ग्रुप है, Teaching pariksha टेलीग्राम ग्रुप है, उसके ऊपर में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, आप लोगों का इंग्लिश में भी है पूरा का पूरा, ऐसे आप देख सकते हो। पटना में सिख कौन से नंबर के सिख गुरु है जिनका जन्म हुआ था, ठीक है, नंबर भी बताना है, नाम भी बताना है आप सभी लोगों ने। बताइए कौन से सिख गुरु है जिनका जन्म हुआ था पटना के अंदर में। आप लोगों को पता है फ्रेंड, Teaching pariksha ऐप के ऊपर में आप लोगों को जो है फ्री टेस्ट भी मिलती है, तो जितने भी बच्चे जो Teaching pariksha ऐप के ऐप डाउनलोड नहीं किए वो Teaching pariksha ऐप डाउनलोड कर लेंगे। किसी भी बिहार के कोर्स में चले जाइए आप लोग, वहां पर में आपको टेस्ट मिल जाएंगी, ओके, और वहीं पर आप लोग उस टेस्ट को दे भी सकते हो, तो उस टेस्ट के अंदर में भी डाल देंगे उसको, उस लिस्ट को अपन, ताकि आप रिविजन कर सके। तो गुरु गोविंद सिंह जी जो है फ्रेंड्स, इनका जन्म जो है सिक्सटीन सिक्सटी सिक्स के अंदर में हुआ था, पटना के अंदर में, ठीक है, सोलह सौ छियासठ में, सिक्सटीन सिक्सटी सिक्स के अंदर में, सोलह सौ छियासठ में पटना के अंदर में इनका जन्म हुआ था। और गुरु गोविंद सिंह जी ये दसवें नंबर के गुरु थे, टेंथ नंबर के गुरु, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, ओके। चलिए, इनके इनके पिताजी का नाम मैंने अभी आपको बताया कि गुरु तेग बहादुर था, ठीक है, और इनके मम्मी का नाम था गुजरी, ठीक है, तो माता गुजरी उनको कहा जाता था, आ, उनके घर में इनका जन्म हुआ। तो गुरु तेग बहादुर और माता गुजरी के पुत्र थे ये, और नौवे सिख गुरु गुरु तेग बहादुर के बेटे थे दसवें नंबर के गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी। इनका जन्म जो है पटना में हुआ था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। इनके बाद में जित, इनके बाद में कोई भी लिविंग गुरु नहीं बना। उन्होंने कहा कि गुरु ग्रंथ साहिब हमेशा के लिए आपका गुरु है, एलेवेंथ नंबर का गुरु ग्रंथ साहिब। इक्तेदारी प्रथा प्रारंभ की गई थी किसके द्वारा? इक्तेदारी प्रथा 29 बिहार जो जूनियर जीएस का पेपर हुआ था उसके अंदर में क्वेश्चन आया था इक्तेदारी, ठीक है। अब ये इक्तेदारी क्या होती है आप लोगों की, ये भी समझने वाली बात है। इक्तेदारी क्या होती है, मान लीजिए, ठीक है, कि मैं जो है भारत का प्रधानमंत्री बन गया, ठीक है, ये मैं हूं, मैं भारत का प्रधानमंत्री बन गया। अब भारत के अंदर में से लोकतंत्र लोकतंत्र खत्म हो गया सब कुछ, ठीक है, मान लो ऐसा कुछ हुआ कभी मैं बन गया यहाँ पर मैं, आप मेरे सैनिक हो, आप जो है आप एक सेनापति हो और एक सेना आपके पास में है, आप ये आप हो, ठीक है, और आपके पास में ऐसी पूरी सेना है बहुत बड़ी, और आप यहाँ पर आप क्या करते हो, अपनी सेना को मेरे लिए लाते हो कि danish sir भारत की रक्षा करने के लिए, ठीक है, मेरे पास में कुछ सैनिक है, ठीक है, जिनकी मैं रख रखाव करता हूँ, जिनको खाने पीने का ध्यान रखता हूँ, उनकी सैलरी देता हूँ, ठीक है, तो मैं आपकी मदद करूंगा यहाँ पर मैं भारत की रक्षा करने के अंदर में, ताकि कोई बाहर का कोई हमला ना करे भारत के ऊपर में आकर। तो मैं क्या करूंगा, आपको सैलरी के बदले में, ठीक है, सैलरी के बदले में क्या दे दूंगा मैं आप लोगों को, ये इलाका दे दूंगा, बोलूंगा कि जाओ ये तुम्हारा इक्ता हो गया, यहां से जो भी टैक्स आएगा तुम रख लेना और अपने सैनिकों में चंगू मंगू में भी बांट देना। तो इस तरीके से जब आप सैलरी के बदले में एक जमीन का टुकड़ा दे देते हो और बोलते हो कि यहां से टैक्स जो आएगा वो वसूल करके अपनी सैलरी वसूल कर लेना, उसको कहा जाता है इक्तेदारी प्रथा। और इसको इल्तुतमिश ने स्टार्ट किया था, इक्तेदारी प्रथा को। सैलरी के बदले में, सैलरी के बदले में जमीन का एक टुकड़ा दे देना और वहां से बोलना कि आप अपना टैक्स, अपना सैलरी वसूल कर लो और बाकी का बचा हुआ ऊपर में भेज दो हमारे पास में, वो इक्तेदारी प्रथा कहलाती है। इल्तुतमिश ने इसको स्टार्ट किया था। आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फ्रेंड्स, ये भी याद रखोगे आप सभी लोग। ओके, इसके अलावा जो है इल्तुतमिश के बारे में एक और चीज आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, ठीक है, टंका और जीतल नाम के सिक्के बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना आप लोग, ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर में पूछा जाता है। टंका, ठीक है, टंका और जीतल नाम के सिक्के इसने जारी किए थे, जीतल, ठीक है। टंका जो है आप लोगों का, टंका ये आपका चांदी का सिक्का था, सिल्वर का, और ये जो था जीतल ये कॉपर का सिक्का हुआ करता था, और ये शुद्ध अरबी भाषा में लिखे जाते थे, अरेबिक लैंग्वेज के अंदर में, अरेबिक लैंग्वेज में लिखे जाते थे सिक्के ये, ठीक है, शुद्ध अरबी भाषा में। टंका और जीतल किसने जारी किए थे? लाइक भी कर देंगे फ्रेंड्स, बारह सौ के करीब लोग देख रहे हैं यहाँ पर, मैं जल्दी जल्दी से सेशन को लाइक भी कर देंगे और जहां जहां शेयर कर सकते हैं वहां शेयर कर देंगे, ठीक है, ताकि ऐसी ऐसे ही जो है मोटिवेशन के साथ में मैं आप लोगों को पढ़ा सकूं और सारी एक्स्ट्रा जानकारी आप लोगों को दे सकूं, ठीक है। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इक्तेदारी प्रथा चालू की थी, टंका और जीतल नाम के सिक्के भी उसने जारी किए थे। ओके, काफी सारी चीजें उसके बारे में बताने के लिए, लेकिन अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। दिल्ली के किस सुल्तान ने सिजदा की परंपरा को प्रारंभ किया था? <clears throat> BPSC ऑडिटर की एग्जाम में आया है फ्रेंड्स, और इसी इसी शासक ने पारसी जो न्यू ईयर है, ठीक है, उसको भी भारत के अंदर में जो है मनाना स्टार्ट किया था, नवरोज को। इस शासक की नीति थी लौह और रक्त की, कि भाई लड़ाई करो और खून बहाओ करके, लौह और रक्त की नीति के ऊपर में चलता था वो। सजदा और पाइबोस, ये गैर इस्लामिक जो परंपरा है उसको स्टार्ट किया था उसने, ठीक है। सजदा मतलब कि सामने में सर झुकाना और पाइबोस मतलब पैरों को चूमना, पाइबोस। तो ये स्टार्ट किया था बलबन ने। नवरोज मनाना भी किसने स्टार्ट करवाया था भारत के अंदर में? नवरोज जो है वो भी बलबन ने ही स्टार्ट किया था, ये भी याद रखेंगे आप सभी लोग। नवरोज मनाना बलबन ने स्टार्ट किया था भारत के अंदर में, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है आप लोगों का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, देखिए अब ये क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला। अभी थोड़ी देर, अभी जब 11 बजे वाली क्लास थी हमारी नोबेल प्राइज वाली, उसमें आपको इसकी भी ट्रिक बताया है मैंने, ठीक है। ये ट्रिक कोई बता सकता है मुझे? जल्दी बताइए ये ट्रिक, और ये बहुत बहुत बेहतरीन है। केमिस्ट्री का नोबेल किसको मिला है? आपको सारे के सारे नोबल्स याद करवा दिए मैंने, स्टैटिक वाला भी करवा दिया आज उसको आपका पूरा याद। 2023 में रसायन विज्ञान का नोबेल किसको जीत मिला है बताओ जल्दी जल्दी से, रसायन विज्ञान का। तो मैंने क्या बताया आप लोगों को? आप लोगों को मैंने बताया कि मूंग की दाल और भिंडी, मूंग और भिंडी को मैं ब्रश से एक दूसरे में मिला दूंगा, अलग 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 नहीं रखूंगा उसको, एक ही में मिला दूंगा, ठीक है, जिससे कि एक रसायन बनेगा और उस रसायन का नाम मैं नाम मैं याद नाम रखूंगा मैं दानिशेनियम, ठीक है। जैसे अलग अलग पदार्थ बनते हैं, अलग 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 तत्व बनते हैं ना, तो एक अलग तत्व बन जाएगा, एक अलग रसायन बन जाएगा आप लोगों का। मैंने सोचा है मूंग की दाल और भिंडी की सब्जी को मैं ब्रश से ब्रश से एक दूसरे में मिला दूंगा, अलग अलग नहीं रखूंगा, एक ही में मिला दूंगा, ठीक है, जिससे कि मेरा एक नया रसायन बनेगा, ठीक है। तो एक हमने याद किया था भाई, ऑल ऑफ the above इन्हीं लोगों को रसायन का विज्ञान का मिला हुआ है। तो मूंग की दाल, मूंग और भिंडी को मिलाएंगे हम लोग ब्रश से एक दूसरे के अंदर में, अलग अलग नहीं रखेंगे, एक ही में मिला देंगे उनको, ब्रश से घोल देंगे, पूरा का पूरा नया रसायन बन जाएगा हमारा। तो रसायन रसायन जो है यहाँ पर में रसायन विज्ञान का बन गया आप लोगों का, ठीक है। तो देखिए कितना बढ़िया तरीके से याद हो गया आप लोगों को। रसायन का नोबेल पुरस्कार किसको मिला है? मूंग और भिंडी ब्रश से एक ही में मिला देना है आप लोगों ने, ओके। तो मोंगी बावेंडी, ठीक है, लेविस ब्रूस और एलेक्सी एकिमोव। और ये याद आता है, जब मैंने अभी अभी एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने करके देखा था, अगर आपको याद हो, अभी 11 बजे वाली क्लास के अंदर में हम लोगों ने पूरे क्वेश्चंस करके देखे और आप बच्चों ने आंसर सही किए हैं, उनको याद आ रहा था एग्जाम जब हम लोग क्वेश्चन कर रहे थे उसके अंदर में, ठीक है, ट्रिक याद आ रही थी उनको, क्योंकि आपको एग्जाम में ऑप्शंस दिए हुए होते हैं, आप लोगों को याद आएगा, बस रिविजन करने की देर है, जितना ज्यादा रिविजन करोगे उतना ज्यादा आप लोगों को याद हो जाएगा यहाँ पर मैं, ठीक है। चलिए, तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। ये देखिए आप लोग केमिस्ट्री का इन लोगों को मिला हुआ है, केमिस्ट्री का, ठीक है, रसायन का। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, आप लोगों का निम्नलिखित में से किस विदेशी नागरिक को भारत रत्न प्रदान किया गया है? वो विदेशी है और भारत रत्न प्रदान किया गया है, जल्दी जल्दी बताइए यहाँ पर मैं, जल्दी जल्दी से इसका आंसर करते रहेंगे आप सभी लोग। बहुत बढ़िया। देखिए अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड, निम्नलिखित में से किस विदेशी नागरिक को भारत रत्न प्रदान किया गया है? Nelson Mandela, Bill Clinton, Adolf Hitler, Boris Yeltsin. अरे यार एडोल्फ हिटलर को जो है भारत रत्न क्यों देंगे हम यहाँ पर में, ठीक है। तो फ्रेंड्स दो ही लोगों को दिया गया है अब तक, एक है खान अब्दुल गफ्फार खान, खान अब्दुल गफ्फार गफ्फार खान, ठीक है, इनको दिया गया है। इनको बादशाह खान के नाम से भी जाना जाता है, बादशाह खान, याद है आप लोगों को बताया मैंने। और ये कल आप लोगों की जो है फ्रेंड्स पीईटी की एग्जाम में आया यहाँ पर, मैं पीईटी की एग्जाम में 2023 के अंदर में कि बादशाह खान के नाम से किसको जाना जाता है, खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। कल ही के पेपर में आया था वो, कई बार आप लोगों को बता चुका हूँ। इसके अलावा नेल्सन मंडेला, नेल्सन मंडेला इनको दिया गया है, ठीक है, ये साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं, ओके, नेल्सन मंडेला। तो यहाँ इन ऑप्शंस के अनुसार आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 1990 में नेल्सन मंडेला को दिया गया था। सिंपल डिम्पल, कोई दिक्कत ही नहीं है आप लोगों को यहाँ पर में, आराम से कर सकते हो आप लोग। इनको फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी भी कहा जाता है खान अब्दुल गफ्फार खान को, ओके, बादशाह खान के नाम से जाना जाता है। इन्होंने जो है खुदाई खिदमतगार नाम से एक आंदोलन चलाया था, खुदाई खिदमतगार नाम से एक आंदोलन, ठीक है। एनसीईआरटी बेस्ड वो क्वेश्चन था, पीईटी में पूछा गया, एनसीईआरटी के अंदर में दिया हुआ था वो आपका, ओके। और इसी वजह से मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि आज आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी है, उसी से रिलेटेड लेक्चर के लास्ट में मैं आप लोगों के साथ में साझा करूंगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग, जयप्रकाश नारायण किस नाम से पहचाने जाते हैं? तो जयप्रकाश नारायण, ओके, आप लोगों को इनके बारे में सब पता होना चाहिए फ्रेंड्स, जयप्रकाश नारायण, क्योंकि अभी अभी हाल ही में इनकी जो है जयप्रकाश नारायण की जयंती भी गई है आप लोगों की, ओके। तो जल्दी जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं जयप्रकाश नारायण को किस नाम से जाना जाता है? जयप्रकाश नारायण जो है फ्रेंड्स लोकनायक के नाम से जाने जाते हैं। इन्होंने जो है 1934 में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया था और 1931 में बिहार सोशलिस्ट पार्टी का, ठीक है। तो जयप्रकाश नारायण को लोकनायक कहा जाता है, लोकनायक। आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स 1931 के अंदर में Bihar socialist party, Bihar socialist, revision करा रहा हूं, सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया था। और भी लोग थे उसके अंदर में, लेकिन ये भी वन ऑफ द पर्सन थे। 1934 के अंदर में जो है फ्रेंड्स यहाँ पर में Congress socialist party, Congress socialist socialist party का गठन किया गया था। याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट से एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हमारे पटना में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? तो फिर से आप देख सकते हो कि 2015 के अंदर में क्वेश्चन आया हुआ है, आपकी बीपीएससी का क्वेश्चन है ये, ठीक है, बीपीएससी प्रीलिम्स का क्वेश्चन है आपका, एग्जाम में आ चुका है। तो गुरु नानक, तेग बहादुर, हरगोविंद या गोविंद सिंह? तो गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था यहाँ पर। मैं एग्जामिनर ने शॉर्ट में नाम लिखकर आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की है, लेकिन आप लोगों ने जो है कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए, तो गुरु गोविंद सिंह जी जो है इन्हों इन इन्होंने जो है जन्म लिया था या इनका जन्म हुआ था सोलह सौ छियासठ के अंदर में पटना में, ठीक है, दसवें नंबर के सिख गुरु। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आप लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। मुगल बादशाह जहांगीर के शासनकाल में सिख गुरु की शहादत हुई थी। F S F S S A I assistant officer, जो आप लोगों का फूड एंड सेफ्टी जो अथॉरिटी ऑफ इंडिया है आप लोगों की, उसके असिस्टेंट ऑफिसर ऑफिसर का जो पेपर था आप लोगों का, उसके अंदर में ये क्वेश्चन पूछा गया कि मुगल बादशाह जहांगीर के शासनकाल में किस सिख गुरु की शहादत हुई थी। तो जो आपको एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं ना फ्रेंड्स मैं आप लोगों को यहां पर मैं, ये आपका एक्सप्लेनेशन आप लोगों के हाथ में एक ऐसी ताकत दे रहा है, आप कोई भी पेपर दोगे आपका पेपर निकल जाएगा। जिन लोगों ने कल का पीटी का पेपर देखा है ना, उन लोगों को पता होगा कि भाई आप लोगों का अगर आप लोग देते तो आप लोग कितना आसानी से निकाल लेते पीटी का पेपर, जिसने भी बच्चे ने पूरा लेक्चर अच्छे से देखा है। ओके, तो चलिए जल्दी जल्दी से करते रहिए। यहाँ पर मैं ऐसे ही मोटिवेशन के साथ में हम पढ़ते रहेंगे और जल्दी से सेशन को लाइक भी करते रहिए आप लोग। 800 से ज्यादा लाइक्स हो चुके हैं और जल्दी 1000 का आंकड़ा क्रॉस करना है हम लोगों ने सेशन के बीच में ही। तो मुगल बादशाह जहांगीर के शासनकाल के अंदर में गुरु अर्जन देव जी कौन से नंबर के गुरु थे ये आपको याद करो, आपको बताया हुआ है मैंने, बार बार बता रहा हूँ। गुरु अर्जन देव जी जो है ये पांचवें नंबर के गुरु थे, फिफ्थ नंबर के गुरु, और जहांगीर के समय काल में इनको दिया गया था। वही अगर मैं आप लोगों से गुरु तेग बहादुर की बात करूं तो ये नाइन्थ नंबर के गुरु थे, नाइन्थ नंबर के गुरु थे, और औरंगजेब के समय में इनको मृत्युदंड दिया गया था, औरंगजेब के समय में, ठीक है, औरंगजेब के समय में। तो ये दो पॉइंट है आप लोगों के जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछे जाते हैं, याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है जी। हाँ, ईएमआरएस के अंदर में भी आ सकता है ये, बिल्कुल ईएमआरएस के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे में बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स, यहां पर मैं हमारे आपको बताना है the Hindu widows remarriage act 1856 was drafted by Lord Dalhousie, ठीक है। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 लॉर्ड डलहौजी के द्वारा तैयार किया गया था। सती विनियम, विनियमन 1829 लॉर्ड विलियम बेंटिक के अधीन पारित किया गया था। कौन सा वाला क्वेश्चन, कौन सा वाला पॉइंट करेक्ट है ये आपको बताना है। ओके, ध्यान से समझेंगे आप लोग, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, अगर आंसर कर दिया आप लोगों ने तो मान जाएंगे आपको। देखिए हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट, ठीक है, ये 1856 में पास हुआ था, पास। उस समय में जब ये पास हुआ, आपका पास हुआ, तो उस समय में जो आपके गवर्नर जनरल थे, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, वो थे लॉर्ड कैनिंग, कैनिंग। लेकिन इसको बनाया किसने था, इस हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट को बनाया किसने था, ड्राफ्ट किसने किया था, तो लॉर्ड डलहौजी ने ही इसको ड्राफ्ट किया था। कैनिंग के समय पास हुआ लेकिन ड्राफ्ट इसको जो है डलहौजी ने ही किया था। तो ये आप लोगों के अंदर में, आप लोगों के पास में एक इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट रहना चाहिए फ्रेंड्स, कि ड्राफ्ट अगर कैनिंग बोल दिया जाए तो गलत होगा। उसको ड्राफ्ट किया था डलहौजी ने, वो पास करवा पाता उससे पहले बेचारे का तबादला हो गया, उसका तबादला हो गया, तो बाद में कैनिंग ने आकर उसको पास किया था, जब कैनिंग जो उसके बाद में आया लॉर्ड कैनिंग, बट उसको ड्राफ्ट किसने किया था 1856 के एक्ट को, लॉर्ड डलहौजी ने। तो पहला वाला बिल्कुल सही है, तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है, तू पसंद है किसी और की, तुझे मांगता कोई और है, या फिर भौरे ने खिलाया फूल, फूल को ले गया राजकुंवर, भौरे ने खिलाया था फूल, इसने बनाया था, लेकिन राजकुंवर लॉर्ड कैनिंग ने उसको पास करवाया।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स। सती रेगुलेशन 1829 के अंदर में आप लोगों का लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में पास हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों के दोनों पॉइंट बिल्कुल सही है और करेक्ट वाला ही आप लोगों से पूछा है, तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलो, तो इस तरीके से आप लोग इसको आंसर कर सकते थे। क्या बात है फ्रेंड्स, 1300 लाइक यहाँ पर मैं आप लोगों के लाइव पर्सन आ चुके हैं, बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग पढ़ रहे हो, ऐसे ही आप लोग पढ़ते रहिए यहाँ पर मैं, ठीक है। 1556 में अधिनियम नंबर 15 के रूप में ये पास हुआ था, ओके। और इसके अलावा जो है फ्रेंड्स, अगर मैं आप लोगों से बात करूं कि आपका जो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे, इन्होंने जो है फ्रेंड्स इसको अठारह सौ उनतीस के अंदर में इसको पास करवाया था आप लोगों का सती रेगुलेशन एक्ट आप लोगों का, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का कि ये भी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। चित्तरंजन दास ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को नागपुर में, नागपुर सेशन में प्रपोज किया था। जी हाँ, ठीक है, जैसे आपके मम्मी पहले अड़ गए थे ये चित्तरंजन दास, बोले नहीं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट ई ना चौलबे, मतलब मैं नहीं करने वाला नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के अंदर में। भाई गांधी जी ने जब प्रपोज किया मना कर दिया, साफ मुँह कर गई है, बोले नहीं ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वूवमेंट नहीं चलने वाला। फिर बाद में खुद आके प्रपोज किया उन्होंने नागपुर सेशन के अंदर में चित्तरंजन दास ने, ठीक है। ये भी अपने आप में एक बड़ी विचित्र सी बात है। गांधी जी ने मतलब क्या पिला दिया था गांधी जी ने, कोई क्या किया था गांधी जी ने यहाँ पर मैं उनके साथ में, ठीक है। चलिए, तो ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट था जो आप लोगों ने ध्यान रखना है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स दूसरी वाली बात, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पास हुआ था कांग्रेस सेशन के अंदर में, कलकत्ता सेशन 1920 में, जो कि लाला लाजपत राय ने इसको अध्यक्षता की थी इसकी। अब ध्यान से समझना आप, आप इस बात को, ठीक है। यहाँ पर मैं करेक्ट वाला आप लोगों से पूछा है, ठीक है, करेक्ट वाला आप लोगों से पूछा है, ध्यान से समझिए आप। चित्तरंजन दास ने इसको प्रपोज किया था नागपुर के अंदर में, ये बात सही है, और नागपुर में ही ये पास हुआ था। आप लोगों का नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कलकत्ता अधिवेशन में पास नहीं करवाया जा सका था, ठीक है, कलकत्ता अधिवेशन के अंदर में ये पास नहीं हुआ था, पास हुआ ये नागपुर अधिवेशन के अंदर में, ठीक है, नागपुर अधिवेशन के अंदर में पास हुआ ये। तो ऑप्शन यहाँ पर में जो है ना फ्रेंड्स थोड़े से विचित्र यहाँ पर में हो गए आप लोगों के। यहाँ ऑप्शन को आप इधर मत देखिए, आप लोग यहाँ पर में ही देखिए आप, ठीक है, इधर में ही देखिए इस, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को आप लोग, ठीक है। तो चित्तरंजन दास जो थे उन्होंने प्रपोज किया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को नागपुर के अंदर में, ये आप लोगों ने याद रखना है। उसके बाद में दूसरा वाला जो पॉइंट है आप लोगों का फ्रेंड्स, ठीक है, दूसरा वाला जो पॉइंट है आप लोगों का कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पास हुआ था आप लोगों का कलकत्ता अधिवेशन में नहीं, वो नागपुर अधिवेशन में पास हुआ था 1920 में, तो ये वाला आप लोगों का गलत है, ठीक है। तो पहला वाला केवल सही है, ये याद रख सकते थे आप लोग, ठीक है। थर्ड स्टेटमेंट है ही नहीं, कोई बात नहीं, ये जो टाइपो है ये एक तरीके का टाइपिंग एरर हो गया है यहाँ पर मैं जो जो इसके ऑप्शन थे वो लिहाज लग नहीं पाए हैं उसमें, बस इतनी सी बात है और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलो नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। किस अधिनियम के तहत बिहार एक अलग राज्य बना? बिहार एक अलग राज्य बना था कौन से अधिनियम के तहत? अब देखो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल है, बताओ अब इसका आंसर आप लोग जो है ए लगाओगे या ई लगाओगे आप लोग, ठीक है।
ये एक बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है। जिस भी बच्चे ने मेरा लेक्चर सारे के सारे अच्छे से देखे हैं वो सही से आंसर लगा पाएगा, और कुछ जो है बहुत ज़्यादा दिमाग लगाएंगे तो वो हो सकता है कि यहाँ पर मैं गलत भी करके आ जाए। देखिए ध्यान से समझना मेरी बात को आप लोग, किस अधिनियम के तहत बिहार एक अलग राज्य बना? बिहार की बात हो रही है, बिहार एंड उड़ीसा प्रांत की बात नहीं हो रही है। Point to be noted my lord. Bihar 1912 में जो हुआ था आपका, वो बिहार एंड उड़ीसा, ठीक है, प्रांत बना था, और कोई अधिनियम नहीं था, वो कोई कानून वगैरह नहीं था उसके अंदर में। यहां बिहार अलग प्रांत बनाने की बात खुद भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंदर में बनी थी, जब बिहार और उड़ीसा को अलग किया गया, ठीक है, बिहार और उड़ीसा को, ये बिहार प्रांत बना आप लोगों का, अलग प्रांत बन गया बिहार, और उड़ीसा जो है यहाँ पर में एक अलग प्रांत बन गया आप लोगों का, ठीक है। तो बिहार प्रांत एक अलग प्रांत बना था आपका, अलग प्रांत बन गया था बिहार सरकार अधिनियम 1935 में। 1912 में जो बना था 1 अप्रैल 1912 को, उस प्रांत का नाम क्या था पता है आप लोगों को? ठीक है, उस प्रांत का नाम था बिहार एंड उड़ीसा प्रांत। काफी सारे लोग भूल जाते हैं इस पॉइंट को, बिहार एंड उड़ीसा प्रांत था। बिहार नाम से जो राज्य बना था वो भारत सरकार अधिनियम 1935 के जरिए जाकर बना था 1 अप्रैल को, फर्स्ट अप्रैल 1936 को, 1936 को, इस कानून के तहत, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। ये एक विचित्र सी बात है, आप लोग जो है 22 मार्च को जो मनाते हो बिहार दिवस, एक्चुअल में वो बंगाल से बिहार एंड उड़ीसा प्रांत को अलग करने की जो औपचारिक घोषणा हुई थी उसका दिन है। बिहार और उड़ीसा प्रांत बना था 1 अप्रैल 1912 को, फिर भी मनाते कब है? 22 मार्च को। चलो भाई मना लो, कभी भी मना लो, जिस दिन घोषणा हुई थी भाई, जिस दिन रिश्ता पक्का हुआ था उसी दिन को मना लो, शादी की सालगिरह, क्या पता, ठीक है। चलिए याद रखेंगे आप लोग, भारत सरकार अधिनियम 1935 के जरिए 1 अप्रैल 1936 को बिहार जो है एक अलग प्रांत बना था, बिहार एंड उड़ीसा प्रांत से अलग होकर, ठीक है, ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने। ये आपका बीपीएससी का अपना पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसके अंदर में तो मतलब कोई आ, सवाल उठता ही नहीं है, डायरेक्टली बीपीएससी की जो आ, आंसर की है उसी से आप लोग यहाँ पर में कर सकते हो। आप देख सकते हो आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है, बीपीएससी ने दिया है भाई, इसमें आप, आप लोग थोड़ी ना यहाँ पर मैं उसके अंदर में करूंगे यहाँ पर मैं, ठीक है। चलिए, तो आंसर इसको ऑप्शन नंबर ए ही माना है बीपीएससी ने भी, और मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया है कि क्यों इसका आंसर ए होगा। नहीं समझा है तो एक बार वापस से देखना। Bihar provincial Kisan Sabha, very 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 important question, ठीक है। बिहार प्रोविंशियल किसान सभा का गठन कब किया गया था? तिरसठवीं बीपीएससी के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन आपका, ठीक है। आंसर आपका आ जाना चाहिए जल्दी जल्दी से, यहां पर मैं एकदम गजब तरीके से जल्दी जल्दी से बताइए यहां पर मैं, बिहार प्रोविंशियल किसान सभा जी। तो देखिए बिहार प्रोविंशियल, एक दो चीजें होती है फ्रेंड्स आप लोगों की, एक है बिहार प्रोविंशियल किसान सभा और एक है ऑल इंडिया किसान सभा। तो बिहार प्रोविंशियल किसान सभा की बात की जाए आप लोगों की, तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में, 1929 के अंदर में जो सोनपुर मेला लगा था वहां पर में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में बिहार प्रोविंशियल किसान सभा की। लेकिन जब ऑल इंडिया किसान सभा की बात की जाए, ऑल इंडिया किसान सभा, इसका इसकी स्थापना 1936 में हुई थी लखनऊ के अंदर में। ये भी याद रखना है आप लोगों ने, दोनों ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है आप लोगों के।
ओके, याद रहेगा, लिख लो जल्दी से। बिहार प्रोविंशियल किसान सभा, बिहार प्रांतीय किसान सभा उन्नीस सौ उनतीस में, और ऑल इंडिया अखिल भारतीय किसान सभा उन्नीस सौ छत्तीस के अंदर में। याद रखना है दोनों के दोनों पॉइंट आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। इंडिया विंस फ्रीडम किसने लिखी थी? इंडिया विंस फ्रीडम ये ये बुक किसने लिखी थी, जल्दी जल्दी से बता दीजिए आप लोग। इंडिया विंस फ्रीडम, चलिए इंडिया विंस फ्रीडम नाम की जो पुस्तक है फ्रेंड्स, आप लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से इसका, इसके लेखक कौन थे? अबुल कलाम आजाद, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वीर सावरकर, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए अगर मैं बात करूं आप लोगों से इंडिया विंस फ्रीडम की, ठीक है, तो इंडिया विंस फ्रीडम जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अबुल कलाम आजाद की एक पुस्तक है, ये याद रखना है आप लोगों ने, इंडिया विंस फ्रीडम, ठीक है, अबुल कलाम आजाद की पुस्तक का नाम है। सुशासन दिवस भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिन पर मनाया जाता है, कौन से तारीख को? सुशासन दिवस, ठीक है, गुड गवर्नेंस डे, ये भी बता देंगे आप सभी लोग, गुड गवर्नेंस डे कब मनाया जाता है। नौ सौ चौसठ जो है फ्रेंड्स लाइक्स हो चुके हैं, हजार के बहुत पास है हम लोग, जल्दी जल्दी से लाइक भी करते रहेंगे और सेशन को लाइक करने के साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे, Teaching pariksha चैनल को जी। तो आंसर बताइए जल्दी जल्दी से इसका। तो पच्चीस दिसंबर को मनाया जाता है फ्रेंड, ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे। आपसे एक रिवर्स क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पच्चीस दिसंबर को मनाया जाता है सुशासन दिवस भारत भर के अंदर में, किसके जन्मदिन पर? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिन पर मनाया जाता है, ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। बीपीएससी सीडीपीओ की एग्जाम में आ चुका है, आप लोगों से भी एग्जाम के अंदर में पूछे जाने की प्रबल संभावना बनती है, याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, सार्क की स्थापना कब हुई थी? ये भी क्वेश्चन आप लोगों को करवाया हुआ है, सार्क, ठीक है, जो आप लोगों का साउथ एशिया का एक एसोसिएशन है ताकि रीजनल कोऑपरेशन हो सके, ओके। तो सार्क की स्थापना, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क की स्थापना जो है आ, ये आप लोगों की नाइनटीन एटी फाइव के अंदर में हुई थी, वर्ष उन्नीस सौ पचासी के अंदर में, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। इसका जो, इसकी स्थापना हुई थी ढाका में, ठीक है, डेक्का जिसको बोलते हो आप लोग, डेक्का बोलो या ढाका बोलो, यहां पर में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है सार्क का? सार्क का हेडक्वार्टर्स है काठमांडू नेपाल में, काठमांडू नेपाल, नेपाल की राजधानी है काठमांडू, वहां पर में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अंदर में कौन से कितने देश शामिल है सार्क संगठन के अंदर में, ठीक है। साउथ एशिया का जो यहाँ पर में साउथ एशिया का एक एसोसिएशन है रीजनल कोऑपरेशन के लिए, बस इतनी सी बात है इसकी। तो नाइनटीन एटी फाइव में इसकी स्थापना हुई थी ढाका के अंदर में, इसका मुख्यालय काठमांडू में स्थित है। इसमें आठ देश है आपके, ठीक है, आठ। और आठ की ट्रिक ये है, M B B S pen, M B B S, ठीक है, PAN, P A I N, PAN, simple है, ठीक है। एम से आप लोगों का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, यहां पर मैं आप लोगों का मालदीव्स, ठीक है, दक्षिण एशियाई के अंदर में मालदीव्स, माल, ठीक है, दीव्स, मालदीव्स, बांग्लादेश, बांग्लादेश, भूटान, भूटान, श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका। और हमारा पेन क्या है सबसे बड़ा, हमारा दर्द, ठीक है, हमारा दर्द है यहाँ पर में पाकिस्तान, हमारा दर्द है, एक सरदर्द है अफगानिस्तान, ठीक है, अफगानिस्तान सबसे लास्ट में ज्वाइन हुआ, ये है इंडिया और ये है नेपाल, ठीक है, नेपाल। ऐसे आठ कंट्रीज है इस सार्क संगठन के अंदर में, तो ये आप लोगों ने याद रखना है। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन फ्रेंड्स आप सभी लोगों को थाउजेंड प्लस लाइक्स के लिए, पूरी टीम को और आप सभी लोगों को फ्रेंड्स, क्योंकि एक टारगेट रहता है रोज का जो कि टीम देते हैं ताकि वो लोग और ज़्यादा एफर्ट्स आप लोगों के लिए कर सके। तो 1985 के अंदर में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन हेडक्वार्टर कहाँ पर में, काठमांडू में। दोनों पॉइंट लिख लो आप लोग, ठीक है। ये फिर से वही वाली बात हो गई कि भौरे ने खिलाया फूल, ढेका, ढाका, ढाका जो है आपका, डेक्का जिसको बोलते हैं, ढाका भी बोलते, डेक्का भी बोलते, बांग्लादेश की राजधानी है, वहां पर में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन हेडक्वार्टर इसका है नेपाल के अंदर में। ओके, चलिए now friends आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। पुस्तक द लाइफ डिवाइन, ठीक है, द लाइफ डिवाइन किसने लिखी है? इंपॉर्टेंट पुस्तक है फ्रेंड्स द लाइफ डिवाइन. आप लोगों से जो है ना पुस्तकों के ऊपर में पूछा जाता है, आपको पता है ना बिहार, यहाँ पर मैं the reminiscences reminiscences of Mahatma Gandhi, ठीक है, उसके ऊपर में एक पुस्तक आप लोगों से पूछ ली गई थी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखी थी। तो जो पुस्तकें बिहार के अंदर में ऑलरेडी पूछी जा चुकी है बिहार एग्जाम्स के अंदर में, वो पुस्तकें इंपॉर्टेंट है आप लोगों की, ठीक है। इंडिया विंस फ्रीडम किसने लिखी थी, जल्दी से वो भी कमेंट करके बता दो, मैं आपको रिवीजन करवाता चलूंगा साथ साथ में। द लाइफ डिवाइन नाम की पुस्तक जो है ना, ये उन्होंने लिखी थी जो पहले जो है क्रांतिकारी थे यहाँ पर में, जय माहिष्मती, जो सामने आएगा ना उसको मार दूंगा करके, गरम दल के थे वो, ठीक है। बाद में जो है जब फांसी से बच गए तो बोले यार जान बची तो लाखों पाए, अरबिंदो घोष लौट के घर को आए, पौंडीचेरी चले गए और वहां संत बन गए। द डिवाइन लाइफ नाम की पुस्तक भी लिखी उन्होंने बाद में। अरबिंदो घोष जो है, पता है आप लोगों को, मैं आपको इनके बारे में बता दूं, अरबिंदो घोष जो है गरम दल के नेता थे, गरम दल वाले नेता। बोले भाई अगर अंग्रेजों से अधिकार लेने हैं, ठीक है, तो लड़के ही लेने पड़ेंगे, यहाँ पर मैं आंदोलन करना पड़ेगा, भूख भूख हड़ताल वगैरह से काम नहीं चलने वाला है, बहिष्कार करो, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें जो है वो सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। तो अरबिंदो घोष उस तरीके के थे, अरबिंदो घोष, ठीक है, गरम दल के नेता थे। लेकिन ये क्या हुआ, मुजफ्फरपुर या अलीपुर बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी केस के अंदर में जो है ना फंस गए थे, फांसी होने वाली थी इनको, चित्तरंजन दास ने बचा लिया था इनको, चित्तरंजन दास ने मरते मरते बचाया इनको, इनको इनको मौत की सजा होने वाली थी, फंस गए थे ये अलीपुर बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी केस के अंदर में, ठीक है। तो आप ये याद रखना, बाद में जाकर ये संत बन गए थे। The divine, the life divine इन्होंने पुस्तक लिखी है, ये याद रखेंगे आप लोग। सुषमा जी आप जो है बिल्कुल एक बार जो है वो कीजिए आप उसके अंदर में।
रेणु तिवारी आपके यानी वो ठीक करके मैसेज करो, फिर मैं रिप्लाई करूँ, ठीक है, आपके इमोजीज को वो मैच नहीं कर रहे हैं क्योंकि नहीं तो अदरवाइज आपका पता है कि आप टीचर बनोगे ही नहीं वैसे तो, क्योंकि आपका मैच ही नहीं कर रहे शब्द और इमोजीज आपके। The writs for enforcement of fundamental rights can be issued by, मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट किसके द्वारा जारी की जा सकती है? ठीक है, मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट किसके द्वारा जारी कर सकते हैं? रिट्स। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप लोगों के फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा है, कोई भी फंडामेंटल राइट्स है आप लोगों के और वो नहीं मिल रहे आपको, तो रिट्स जो कोर्ट है उनके द्वारा रिट जारी की जा सकती है। ये रिट जारी करने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट के पास में भी है, सुप्रीम कोर्ट के पास में भी है और हाई कोर्ट के पास में भी है। मैं आपको एक, एक मजे की बात बताऊं आप लोगों को, ठीक है, क्या आप लोग इस बात को मान सकते हो कि सुप्रीम कोर्ट के पास में कम पावर है? सुप्रीम कोर्ट केवल, केवल फंडामेंटल राइट्स के हनन के ऊपर में रिट जारी कर सकती है, बट हाई कोर्ट के पास में ज्यादा पावर है। हाई कोर्ट किसी भी मामले में, किसी भी मामले में रिट जारी कर सकती है, किसी भी मामले में, ठीक है, किसी भी मामले में रिट जारी कर सकती है, मामले में रिट जारी कर सकती है। अब ये रिट्स क्या होती है आप लोगों की, अगर आप लोगों को ये जानना है, पूरे के पूरे रिट्स पढ़ने हैं आप लोगों ने और याद करवा दो अगर आप कहोगे तो मैं पक्का आप लोगों को याद करवा दूंगा ये सारे के सारे रिट्स, ठीक है जी हाँ। टीजीटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, एचपी टीजीटी के लिए मनु विश्व नटोटिया जी, ठीक है। चलो, तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों के दोनों रिट्स जो है वो जारी कर सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन हाई कोर्ट के पास में रिट्स जारी करने के ज्यादा अधिकार है। सुप्रीम कोर्ट जो है आर्टिकल नंबर 32 का इस्तेमाल करके, आर्टिकल नंबर 32 का इस्तेमाल करके जो है रिट जारी कर सकता है, आर्टिकल नंबर 32 का इस्तेमाल करके। और वही हाई कोर्ट की बात करेंगे तो हाई कोर्ट के पास में आर्टिकल नंबर 226 है, 226 है, जिसके जरिए वो रिट जारी कर सकता है। हाई कोर्ट के पास में ज्यादा अधिकार है। ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम के अंदर में आप लोगों से कि भाई किसके पास में ज्यादा अधिकार है। पांच रिट्स है टोटल आप लोगों की, पांच, ठीक है, पांच, पांचों के पांचों जारी कर सकते दोनों, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट केवल फंडामेंटल राइट्स के हनन में जारी कर सकता है और हाई कोर्ट जब मर्जी में आए, जिस मर्जी में रिट जारी कर सकता है, ठीक है। मैं आप लोगों को बिल्कुल याद करवा दूंगा सारी की सारी, डोंट वरी। नाउ फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में। ये आप लोगों को याद रखना है कि सर्वोच्च न्यायालय आर्टिकल नंबर 32 के तहत और उच्च न्यायालय या हाई कोर्ट जो है आर्टिकल नंबर 226 के तहत रिट जारी कर सकता है आप लोगों की रिट्स। मैं रिट सारी की सारी याद करा दूंगा आप लोगों को। तो पांच प्रकार की रिट्स है आप लोगों की फ्रेंड्स, हेबियस कॉर्पस, ठीक है, मैंडेमस, प्रोहिबिशन, सर्शियोररी और क्वा वारंटो। बंदी प्रत्यक्षीकरण मतलब कि भाई जो भी इंसान है उसको मेरे सामने प्रस्तुत करो करके, ये पुलिस को आदेश जारी कर सकता है, ठीक है। सशरीर उसको लाना है, मतलब ऐसा नहीं कि बस ला दिया करके वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, नहीं, बंदी प्रत्यक्षीकरण मतलब कि उसको सशरीर मेरे सामने प्रस्तुत करो। हेबियस कॉर्पस अगर लगा दिया हाई कोर्ट ने या सुप्रीम कोर्ट ने, तो उसको कोर्ट में पेश करने की जिम्मेदारी आ जाती है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर में। परमादेश है, उत्प्रेषण है, निषेधाज्ञा है, अधिकार पृच्छा है, मतलब अपने अधिकार पूछना कि भाई तू ये काम कर रहा है, तेरे पास अधिकार है कि ये काम करने का, वो पूछना।
डॉक्टर भीमराव आंबेडकर ने, ठीक है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित किया था। यंग इंडिया, अभी तो मैं जवान हूं, ये महात्मा गांधी ने कहा था, एम के, ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी, इन्होंने कहा था, ठीक है। उसके बाद में बाजार पत्रिका, the National Herald, the National Herald जो है फ्रेंड्स मैंने अभी आप लोगों को बताया, ठीक है, कि पंडित जवाहर लाल नेहरू ने चालू किया था। ओके, तो कौन सा न्यूज़पेपर बच गया आप लोगों का यहाँ पर में जो वो चालू कर सकते हैं? बाजार पत्रिका तो थी नहीं, वो अमृत बाजार पत्रिका थी आप लोगों की घोष बंधुओं के द्वारा, तो बाजार पत्रिका तो चलो ऑप्शन एलिमिनेट हो गया आपका। मूक नायक उन्होंने चालू किया था, ये याद रखना है आप लोगों ने, मूक नायक। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी, बी हो जाएगा। तो मूक नायक एक मराठी फोर्टनाइटली था, मतलब कि हर चौदह दिनों के अंदर में आने वाली एक पत्रिका थी, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। इसके अलावा जो है दीन बंधु नाम से उन्होंने जो है मैगजीन निकाली थी, दीन बंधु नाम से, ठीक है। बहिष्कृत भारत बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाता है बहिष्कृत भारत नाम की मैगजीन किसने निकाली थी, ठीक है, तो डॉक्टर बी आर आम्बेडकर ने। जनता, ठीक है, प्रबुद्ध भारत, बहिष्कृत भारत और प्रबुद्ध भारत दोनों ही इन्होंने निकाली हुई है, बहिष्कृत भारत और प्रबुद्ध भारत। इसके अलावा दीन बंधु और जनता, ठीक है। रिवीजन से ही याद होगा, जितना ज्यादा रिवीजन करोगे उतना ज्यादा याद होता जाएगा आप सभी लोगों को इसको। ओके, अगर आप कहोगे तो मैं आप लोगों को बार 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 अलग अलग जो न्यूज़पेपर है उनके थ्रू आपको याद भी करवा दूंगा ये, और ये क्वेश्चंस एग्जाम के अंदर में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, इसी वजह से आपको याद करना है। आपने देखा कि ये आपको याद हो गया यंग इंडिया वाला, ठीक है, नेशनल हेराल्ड वाला आप लोगों को याद हो गया अभी। ये भारत के जो है पहले लॉ मिनिस्टर भी थे, बिल्कुल बाबुल त्रिपाठी जी। Now friends आपको बता दूं मैं कि bihar shikshak भर्ती के लिए अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स तो seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four पर आप कॉल कर सकते हो। फुल कोर्सेस आप लोगों के लिए अवेलेबल है और अभी जो ऑफर चल रहा है उसका भी आप लाभ उठा सकते हो नोटिफिकेशन फिफ्टी का, जिसके जरिए आप लोग जो है फ्रेंड्स कम से कम दाम के अंदर में जो है जो कोर्स है उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। नीचे में नंबर दिए हुए उसके ऊपर में आप कॉल कर सकते हो। मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि आप लोगों के लिए जो एक बहुत बड़ी वाली खबर है वो ये है कि संपूर्ण एनसीईआरटी सिक्स टू टेंथ की एक सीरीज मैं आपको चलाने वाला हूं। आज शाम में पांच बजे वो उसकी श्रृंखला शुरू होंगी लाइव पोल के साथ में, पांच बजे डेली क्लास चलेंगी। कितने बच्चे एक्साइटेड है जल्दी से मेरे को हाथ ऊपर करके बता देंगे। और सभी के सभी बच्चे, जितने भी बच्चे हैं उन सभी बच्चों का मेरे को यहाँ पर मैं अभी, ठीक है, अभी के अभी वहां जाना है आप लोगों ने पांच बजे वाले सेशन के ऊपर में, और उस सेशन के ऊपर में आप लोगों ने, ठीक है, आप लोगों ने जाकर लाइक कर देना है फ्रेंड्स और कमेंट कर देना है कि जी सर पांच बजे आ जाएंगे करके। तो मैं इस सेशन को और ज्यादा धमाकेदार आप लोगों के लिए बना दूंगा, पूरा का पूरा सिक्स टू एट तक की एनसीईआरटी आप लोगों की कवर कर लेंगे, संपूर्ण एनसीईआरटी, ठीक है, सिलेक्शन वाली सीरीज है आप लोगों की ये। सभी लोग पांच बजे डॉट पहुंच जाएंगे, ठीक है, पूरी की पूरी एनसीईआरटी हम लोग वहां पर में कवर करने वाले हैं। आप लोगों को एक एक पॉइंट में क्वेश्चंस के थ्रू करवाने वाला हूं उसके अंदर में, ठीक है। एनसीईआरटी प्योरली एनसीईआरटी बेस्ड रहेंगे। जैसे आप लोगों ने देखा कि कल भी आप लोगों के एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आए थे, अभी के अभी जाओ उस सेशन के ऊपर में, लग चुका है सेशन आप लोगों का चैनल के ऊपर में, सेशन के ऊपर में जाना है आप लोगों ने, और सेशन के ऊपर में जाकर आपको, आपको क्या करना है, आप लोगों को उसको लाइक कर देना है, ठीक है, सेशन को जो है उसके ऊपर में कमेंट कर देना है आप लोगों ने। जैसे कल्पना पंडित जी का मैं देख पा रहा हूँ कि उन्होंने जो है वहाँ पर मैं कमेंट कर भी दिया है कि यस सर हम आ जाएंगे करके, ठीक है। और कंटिन्यूसली बच्चे वहाँ पर मैं कमेंट कर रहे हैं, तो आप लोग भी जो है फ्रेंड्स जाकर कमेंट कर सकते हो वहाँ पर मैं, ठीक है। डॉट पाँच बजे और सभी लोगों ने नोटिफिकेशन ऑन कर देना, उसका नोटिफाई मी का ऑप्शन आता है वहाँ पर मैं, तो नोटिफाई मी का ऑप्शन को ऑन करके आप लोग जो है वहाँ पर मैं डायरेक्टली पहुँच जाओगे। बाकी आप लोगों को और कौन कौन सी चीज़ें पढ़नी है वो भी आप लोग मुझे बता सकते हो, ठीक है। आप लोगों को और कौन कौन सी चीज़ें पढ़नी है वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइए। सेशन कैसा लगा वो भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। बाकी मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर में, तब तक के लिए thank you very much friends, take care and bye, God bless you all, thank you very much friends, bye, thank you.